आप सभी का स्वागत है एक बार फिर से प्राचीन भारतीय इतिहास के क्लास में। आज हम लोग प्राचीन इतिहास के अंदर पाँचवें क्लास को कवर करने वाले हैं। इससे पहले भी आपको ऑलरेडी चार क्लास हो चुका है, जिसमें हम लोग वैदिक सभ्यता तक कवर कर चुके हैं। और आज का जो पांचवा क्लास है, उसमें शुरू हो रहा है प्राचीन धार्मिक आंदोलन। प्राचीन धार्मिक आंदोलन का ये पहला ही क्लास है, क्योंकि प्राचीन धार्मिक आंदोलन में आपको देख सकते हैं कि ये सब पूरे धर्म को पढ़ना है, लेकिन इन सबको हम लोग एक ही वीडियो में कवर नहीं करेंगे, क्योंकि वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा। तो आज का जो पांचवा क्लास है, वह आपको जैन धर्म के ऊपर होने वाला है और जैन धर्म को हम लोग पूरे डिटेल में कवर करेंगे और सभी फैक्ट के साथ, ताकि अगर आप कोई भी आप एग्जाम देते हैं तो आपका क्वेश्चन इसी वीडियो के अंदर से मिले। तो बस आप इस वीडियो में लास्ट तक जरूर बने रहिएगा, क्योंकि लास्ट में या आपका जब जैन धर्म टॉपिक खत्म होगा तो लास्ट में आपको प्रीवियस ईयर के जो भी एमसीक्यू है, जो इंपॉर्टेंट है, उसको भी इसमें शामिल किया गया है, तो आप एमसीक्यू जरूर लगाइएगा। तो चलिए हम वीडियो को शुरू करते हैं और सबसे पहले जानते हैं कि ये प्राचीन धार्मिक आंदोलन कब और कैसे शुरू हुआ था। तो प्राचीन काल में धार्मिक आंदोलन की शुरुआत की बात की जाए तो इसका शुरुआत होता है छठी शताब्दी ईसा पूर्व में। छठी शताब्दी ईसा पूर्व का मतलब हुआ 600 बीसी में, यानी 600 ईसा पूर्व में। तो 600 ईसा पूर्व में उस समय भारत में क्या स्थिति थी, यानी तत्कालीन भारत उस समय कैसा था। तो उस समय अगर हम बात करें 600 बीसी में, तो भारत में चल रहा था वैदिक काल। आप लोग वैदिक काल शुरू में पढ़े थे आपके पिछले क्लास में, जिसमें हम लोगों ने जाना था कि 1500 से लेकर 600 बीसी तक जो था वैदिक काल चला था। तो 600 बीसी में ही आपको वैदिक काल चल रहा था और उसी समय आपको धार्मिक आंदोलन की शुरुआत होती है। तो यह आपको क्यों हुआ, क्योंकि अगर हम बात करें वैदिक काल में, तो वैदिक काल में जो लोग थे वह वैदिक धर्म अपनाए हुए थे। और वैदिक धर्म की अगर हम बात करें तो यह शुरू में बहुत अच्छा था, यानी पूर्व वैदिक काल में अगर हम बात करें वैदिक धर्म का तो यह बहुत अच्छा था। लेकिन धीरे धीरे जब उत्तर वैदिक काल आया तो वैदिक धर्म में बहुत सारे ऐसे ऐसे बदलाव हुआ जो लोगों को हित में नहीं हुआ, और वहीं आपका जो बदलाव जो है धार्मिक आंदोलन का कारण बना। तो चलिए हम उन कारणों को जानते हैं कि जो आपको धार्मिक आंदोलन के बढ़ने में सहायता की। तो धार्मिक आंदोलन के कारण में सबसे पहला आपका कारण है वर्ण व्यवस्था में जटिलता। वर्ण व्यवस्था में जटिलता का मतलब क्या हुआ, यानी सबसे पहले वर्ण व्यवस्था को समझिए। वर्ण व्यवस्था का मतलब हुआ कि वैदिक काल में उस समय वर्ण व्यवस्था कैसी थी, यानी आपको जाति कैसी थी। तो वर्ण व्यवस्था में उस समय आपको चार प्रकार के जाति हुआ करती थी। एक आपको ब्राह्मण, दूसरे क्षत्रिय, तीसरे वैश्य और चौथे उसमें शूद्र हुआ करते थे। और ये आपको जो चारों जातियाँ थी तब तक अच्छी थी जब तक यह आपको जाति का जो निर्धारण होता था वह कर्म के आधार पर होता था। और कर्म के आधार पर कब तक था, तो वह आपको पूर्व वैदिक काल तक था। लेकिन उत्तर वैदिक काल में आते आते यह आपको कर्म के आधार पर न होकर जन्म के आधार पर होने लगा। तो यहाँ पे कर्म के आधार पर जब होता था जाति का निर्धारण, तो उससे यह फायदा होता था कि एक ही परिवार में मान लीजिए जितने भी आदमी है वह सभी कार्य करते थे और एक ही परिवार के अंदर सभी जाति के लोग रहते थे। लेकिन जैसे ही यह जन्म के आधार पर हो गया, यही गड़बड़ हो गया। जन्म के आधार होने पर क्या हो गया कि मान लीजिए कोई ब्राह्मण का बेटा है तो ब्राह्मण का बेटा ही ब्राह्मण बनेगा, वह कभी क्षत्रिय नहीं बन सकता है। मान लीजिए कोई शूद्र कार्य कर रहा है, शूद्र परिवार में जन्म लिया है, तो वह हमेशा जिंदगी भर सेवा ही करेगा, वह कभी क्षत्रिय नहीं बन सकता है, कभी वैश्य नहीं बन सकता है, कभी ब्राह्मण नहीं बन सकता है। और यही आपको बदलाव बना और कारण बना जिससे जो लोग थे वहाँ पे आपको लोग में बहुत सारा भेदभाव बढ़ने लगा, जो आपको अन्य धर्म की ओर बढ़ने को यहाँ पे बढ़ावा मिलता है। तो इसी कारण से आपको वर्ण व्यवस्था में जटिलता देखने को मिली और लोग नए नए धर्म को अपनाने लगे। तो यह आपको जन्म के आधार पर बहुत आपको खराब हुआ, इसलिए लोग नए नए धर्म को अपनाने लगे, जिसमें आपको बौद्ध धर्म आए, जैन धर्म आए और बहुत सारे धर्म धर्म आए। लेकिन उसमें जो फेमस हुआ बौद्ध धर्म और जैन धर्म में हुआ, क्योंकि उसमें जो था आपको जो जाति निर्धारित होती थी उसमें जन्म के आधार पर नहीं होती थी, इसलिए उसमें लोग उसके तरफ बढ़ने लगे। तो यही सब कारण बना। उसके अनुसार और अगर हम बात करें वर्ण व्यवस्था में तो देखिए ब्राह्मण का कार्य था यज्ञ और कर्मकांड कराना। तो यहाँ पे यह जो लोग थे आपको सबसे श्रेष्ठ माने जाते थे समाज में, जबकि क्षत्रिय जो लोग थे वो आपको प्रशासन कार्य देखते थे। तो यहाँ पे क्षत्रिय का कहना था कि हम सबसे शक्तिशाली है समाज में, तो फिर हम श्रेष्ठ क्यों नहीं है। तो यहाँ पे क्षत्रिय को हमेशा जो है कंपटीशन चलता था ब्राह्मण से, इसलिए यहाँ पे क्षत्रिय समाज के ही आदमी मिलेंगे। जैसे आपको जैन धर्म और बौद्ध धर्म के जो प्रवर्तक थे, यानी आपको महावीर स्वामी और गौतम बुद्ध, ये आपके क्षत्रिय ही थे। तो क्षत्रिय परिवार के लोग ने ही यहाँ पे आपको ब्राह्मणों को नीचे दिखाने के लिए आपको इन्होंने आपको एक अलग धर्म बनाया, जो आपको बौद्ध धर्म और जैन धर्म हुआ, जिसको हम लोग आगे देखेंगे। तो यहाँ पे यही सब कारण था। अगर हम बात करें देखिए फिर आपका शूद्र का, तो शूद्र का जो व्यक्ति था जो सेवा कार्य करता था वो आपको हमेशा जिंदगी भर सेवा ही करता था तीनों व्यक्तियों का। और यहाँ पे शूद्रों को बहुत सारा अधिकार से यहाँ पे वंचित कर दिया गया था। जैसे आपको जो शूद्र व्यक्ति था, शूद्र व्यक्ति को जो है गायत्री मंत्र पढ़ने का अधिकार ही नहीं दिया गया था। तो यहाँ पे देखिए इसके साथ भेदभाव शुरू हो गया था। उसके साथ यहाँ पे देखिए ब्राह्मणों का प्रभुत्व बढ़ गया था, क्योंकि जो ब्राह्मण थे आपको सबसे श्रेष्ठ माने जाते थे और वह केवल यज्ञ और कर्मकांड कराते थे। लेकिन क्षत्रियों का कहना था कि जब हम लोग सबसे शक्तिशाली है समाज में तो हम लोग श्रेष्ठ क्यों नहीं है। तो यही सब कारण बना। उसके साथ यहाँ पे देखिए महिलाओं और शूद्रों का अधिकार में भी कमी हो गया। महिलाओं को अगर हम अधिकार में कमी किया हो गया तो आप लोग जब वैदिक काल पढ़ रहे थे तो बताए थे कि महिलाओं को जो है उस समय जो सभा चल रहा था, सभा चल रहा था, समिति चल रहा था या विरत चल रहा था, उसमें महिलाओं को भाग लेने का अधिकार नहीं मिला था उत्तर वैदिक काल में। फिर यहाँ पे देखिए शूद्रों का भी अधिकार जो छीन लिया गया था, जैसे आप उपनयन संस्कार नहीं करना है। तो ये सब चीज़ जो थी आपको वर्ण व्यवस्था में देखने को मिलती है, जो आपको बहुत खराब व्यवस्था था उस समय, इसलिए लोग दूसरे धर्म की तलाश में चले गए थे। उसके बाद अगर हम बात करें अगला जो कारण बना वह आपका है यज्ञ, कर्मकांड, बलि प्रदान का बढ़ना। जब हम लोग वैदिक काल पढ़ रहे थे तो उसमें देखे थे कि उत्तर वैदिक काल आते आते यज्ञ और कर्मकांड जो है बहुत अपने चरम सीमा पर पहुंच गया था और आपको इसमें घाटा यह था कि यह बहुत महंगा हो गया था। महंगा कैसे हो गया था? क्योंकि जो उसमें वर्ण व्यवस्था हम देख रहे थे वह आपको जन्म के आधार पर हो गया था। जन्म के आधार में होने पर यह घाटा हुआ कि कोई मान लीजिए शूद्र व्यक्ति है या आपको वैश्य है या क्षत्रिय है, अब तो इन लोगों के पास आपको कोई ब्राह्मण बचेगा नहीं, क्योंकि आपको यह जन्म के आधार पर हो गया है। अब आपको ब्राह्मण का व्यक्ति ही आपको ब्राह्मण बनेगा और वही आपको पूजा पाठ कराएगा। और ये आपको तीनों के पास अगर बात करें तो इसमें तो कोई ब्राह्मण बचा ही नहीं, क्योंकि यहाँ पे जन्म के आधार पर जाति हो गया। अब यहाँ पे ये लोग जब पूजा कराते थे तो आपको बुलाना पड़ता था ब्राह्मण लोग को, और ब्राह्मण लोग जब आते थे यहाँ पे पूजा पाठ कराने तो बहुत महंगा पड़ता था। महंगा कैसे पड़ता था? तो हम लोग जब देख रहे थे आपको बहुत सारे यज्ञ के बारे में पढ़े, अश्वमेघ यज्ञ या राजसूय यज्ञ हुआ। यहाँ पे आपको जब यज्ञ होता था तो कोई यज्ञ आपको साल साल भर चलता था। अब साल साल भर यहाँ पे यज्ञ कराना मतलब समझ सकते हैं कितना महंगा पड़ता था। इसलिए यहाँ पे जो लोग थे आपको यज्ञ और कर्म कांड से है पीछा छुड़ाने लगे और एक नए धर्म की खोज करने लगे।
उसके अलावा अगर हम बात करें तो यहाँ पे देखिए यज्ञ केवल पुरोहित और ब्राह्मण ही कराते थे, आपके ऊपर बता ही दिए हैं। और वेद जो होता था आपको संस्कृत में था और जटिल भाषा में था और उसको पढ़ना वही व्यक्ति पढ़ता जो आपको कोई ज्ञानी है या ब्राह्मण है। उसके बाद यहाँ पे देखिए यज्ञ व्यवस्था जो है आपको ब्राह्मणों के लिए वह आपको एक व्यवसाय बन गया, यानी एक साधन बन गया आपको यज्ञ कराना। वह पहले जो था आपको यज्ञ कराना एक आपको धर्म का काम होता था, पुण्य का काम होता था, लेकिन यहाँ पे जन्म के आधार पे होने पे क्या हो गया, आपको ब्राह्मण जो लोग हैं आपको यज्ञ कराना एक व्यवसाय बना लिया। तो ये सब चीज़ें था जो यहाँ पे लोगों को यहाँ पे खटकता था और एक नए धर्म की खोज करने लगे। जैसे मान लीजिए यह चीज़ें मान लीजिए दूसरे धर्म में नहीं मिल रहा है, जैसे जैन धर्म और बौद्ध धर्म था, तो वहाँ पे क्या था आपको वर्ण व्यवस्था का कोई वहाँ पे प्रावधान था ही नहीं, सब व्यक्ति एक तरह माना जाता था। दूसरे में देखिए यहाँ पे अहिंसा का उपदेश देते थे, यानी आपको हिंसा नहीं करना है। तो यहाँ पे देखिए जबकि हम लोग वैदिक धर्म में देखें तो वहाँ पे देखिए बलि प्रधान का प्रावधान था, यानी आपको यज्ञ में बलि भी दिया जाता था। बाकी यहाँ पे देखिए आपको जैन धर्म में नहीं है तो लोग यहाँ पे जरूर इसकी तरफ भागेंगे। उसके अलावा यहाँ पे देखिए जैन धर्म की विशेषता था कि इसमें सरल और शुद्ध और संयमित जीवन जीने के पक्षधर थे, इसलिए यहाँ पे वैदिक धर्म से जो लोग थे आपको दूसरे धर्म में प्रवेश करने लगे थे। बाकी अगर हम अन्य कारण देखें तो अगला कारण आपका है साम्राज्यवाद का विस्तार होना। साम्राज्यवाद का विस्तार कैसे होने लगा, तो यहाँ पे जब हम लोग पढ़ रहे थे वैदिक काल, तो वैदिक काल में देखे थे उत्तर वैदिक काल में कि जो राजा का जो पद था उसमें वंशानुगत हो गया था, यानी राजा का बेटा ही अब राजा बनेगा। तो उससे क्या हो गया, आपको राजा जो लोग थे वह अपने साम्राज्य को फैलाने लगे और विस्तार करने लगे और आपको जो नीचे वाले लोग थे, जो निम्न स्तर के लोग थे, उसका शोषण करने लगे। इसलिए आपको यहाँ पे साम्राज्यवाद का विस्तार होने लगा। इस बात से वहाँ के जो लोग थे वह नाराज हो गए और नए नए धर्म दूसरे धर्म की तलाश में चले गए और वो आपको जो जन का आकार था वह जनपद के रूप में होने लगा था, क्योंकि जब साम्राज्यवाद फैलेगा तो वहाँ पे आपको अपने क्षेत्र को फैलाएगा ही, तो जो छोटा क्षेत्र है अब वह बड़ा हो जाएगा, यानी आपको जो पहले जन था वह जन जो था आपका जनपद का रूप लेने लगे था। तो ये आपको साम्राज्यवाद का विस्तार था। तो यहाँ पे आप सभी कारणों को देख लिए हैं और इन्हीं सब जटिलता के कारण ही आपको अनेक नए नए धार्मिक संप्रदाय अस्तित्व में आए। ऐसा माना जाता है कि उसमें बासठ जो है आपको नए धर्म बने थे, लेकिन उसमें जैन और जो बौद्ध था वह सर्वाधिक आपको प्रसिद्ध हुआ, लोगों को अच्छा लगा और इससे लोग जो जुड़ने लगे। तो यहाँ पे देखिए जैन धर्म के जो संस्थापक थे महावीर और आपके बौद्ध यानी आपके गौतम बुद्ध थे, और ये दोनों आपको जो थे आपको ये क्षत्रिय वंश के थे, जिन्होंने यहाँ पे ब्राह्मणों को मान्यता को चुनौती दिया था, क्योंकि ब्राह्मण जो थे आपके पूजा पाठ कराने के अलावा ही और पूजा पाठ कराते थे तो ये लोग अपने समाज में सबसे श्रेष्ठ माने जाते थे। लेकिन यहाँ पे क्षत्रिय का कहना था कि जब हम लोग यहाँ पे प्रशासन कार्य देख रहे थे, हम लोग सबसे शक्तिशाली है तो हम लोग श्रेष्ठ क्यों नहीं है। इसलिए यहाँ पे क्षत्रियों ने ही ब्राह्मणों की मान्यता को यहाँ पे चुनौती दिया और नए नए धर्म को बनाया। जैसे आपको उसमें सबसे पहले आता है जैन धर्म। तो चलिए हम समझते हैं जैन धर्म को और जैन धर्म को पूरे डिटेल में अच्छे से हम लोग कवर करते हैं। जैन धर्म की अगर हम बात करें तो जैन धर्म में एक वर्ड है जैन, और जैन जो बना है संस्कृत शब्द जीन से बना है, और जीन का अर्थ होता है विजेता यानी जितेंद्रिय, यानी वह व्यक्ति जो अपने इंद्रियों पर विजय पा लिया हो, यानी वह व्यक्ति जो अपनी इच्छाओं शक्ति को अपने कंट्रोल में रखता हो, वह व्यक्ति कहलाता है विजेता। तो यहाँ पे इसका अर्थ जान लिए होंगे। यहाँ पे अगर हम बात करें जैन धर्म के संस्थापक यानी संस्थापना इसको किसने किया था, तो ऋषभ देव या आदिनाथ ने किया था। ऋषभ देव या आदिनाथ आपके एक ही व्यक्ति है, इनके दो नाम थे, तो कंफ्यूज मत होइएगा, कहीं ऋषभ देव भी मिलेगा, कहीं आदिनाथ भी मिलेगा। तो ऋषभ देव या आदिनाथ जो थे इसके संस्थापक थे और प्रथम तीर्थकर माने जाते हैं आपको ऋषभ देव। प्रथम तीर्थकर का मतलब यहाँ पे क्या हुआ? तीर्थकर का मतलब होता है पथ प्रदर्शक, यानी धर्म को आगे बढ़ाने वाला, ये व्यक्ति कहलाते हैं तीर्थकर। तो आपको टोटल जैन धर्म में चौबीस तीर्थकर हुए। तो यहाँ पे पहले वही थे ऋषभ देव या आदिनाथ जो इसकी स्थापना किए थे, और आपके आगे चले जो चौबीसवें थे महावीर स्वामी थे, जो सबसे इसमें फेमस हुए, जो वास्तविक संस्थापक हुए, उनके बारे में भी हम आगे बात करेंगे। और यहाँ पे अगर हम बात करें ऋषभ देव के बारे में, तो ऋषभ देव का जो उल्लेख है वह ऋग्वेद में मिलता है। टोटल अगर हम बात करें ऋग्वेद में, तो ऋग्वेद में आपके दो तीर्थकरों का उल्लेख है, एक आपके पहले आदिनाथ और दूसरे आपके जो बाईसवें है वो अरिष्टनेमी। तो यहाँ पे ये दो व्यक्ति का नाम याद रखिएगा, एक बाईसवां अरिष्टनेमी और पहले आपके ऋषभ देव या आदिनाथ, इन दोनों का जो चर्चा है आपको ऋग्वेद में मिलता है। आगे हम बात करेंगे इसके बारे में भी, जो जो तीर्थकर हुए, यहाँ पे टोटल आपके चौबीस तीर्थकर हुए थे। यहाँ पे तो चौबीसों के बारे में पढ़ना आपको एग्जाम में पूछेगा ही नहीं, लेकिन यहाँ पे क्या पूछता है आइए हम उसको देख लेते हैं। चौबीस तीर्थकरों को हम लोग एक बार थोड़ा देख लेते हैं, फिर बाकी चीज़ें हम आपको जैन धर्म में बताएंगे। तो सबसे पहले तीर्थकरों की अगर हम बात करें, देखिए यहाँ पे आपके सभी तीर्थकर है और जितने भी तीर्थकर होते थे प्रत्येक तीर्थकर का एक आपको प्रतीक होता था और इसी के माध्यम से वे जाने जाते थे। उसके बाद देखिए इनका जन्म कहाँ हुआ था उसका चर्चा है, और यहाँ पे निर्वाण यानी यहाँ पे उसका समाधि जो स्थल है वह कहाँ पे बनाया गया है, ये आपको निर्वाण कहलाता है, यानी मोक्ष की प्राप्ति निर्वाण कहलाता था आपको जैन धर्म में। तो यहाँ पे निर्वाण है। अगर आप देखें तो इसमें आपके एग्जाम में कैसे क्वेश्चन पूछता है, सीधा आपको शुरू का तीन चार आपको याद रखना है, मैक्सिमम पाँच आप याद रख सकते हैं, जैसे आदिनाथ, अजीतनाथ, संभवनाथ, अभिनंदननाथ, सुमितिनाथ, यहाँ पे कम से कम इतना ही आप कम से कम पाँच याद रखिएगा, शुरू के पाँच और आखिरी के तीन चार अगर याद रख लेते हैं तो आपका सब क्वेश्चन पूछ लेता है। और आपके एग्जाम में ऐसे देता है क्वेश्चन, मान लीजिए आप तीन चार आपका दे दिया तीर्थकर और आपको प्रतीक दे देता है, बोलता है इसको मिलान करने के लिए, ये सब चीज़ें पूछता है। तो शुरू का कम से कम याद रखिएगा आपको कम से कम पाँच और आखिरी के भी पाँच यहाँ पे आप देख सकते हैं जो सबसे नीचे है। सबसे नीचे की अगर हम बात करें तो देखिए आपके चौबीसवें हो गया महावीर, आपको तेईसवें हो गए पार्श्वनाथ, ये आपका बहुत इंपॉर्टेंट है। उसके बाद देखिए बाईसवें अरिष्टनेमी जिसकी चर्चा आपको ऋग्वेद में है। उसके बाद नेमीनाथ। तो बस आपका कम से कम चार, ऊपर से पाँच और नीचे से चार आपको याद कर लीजिएगा तो वही बहुत है। यहाँ से क्योंकि उनका क्रम भी पूछ देता है आपको, यानी पहले कौन आए इसके बाद कौन आए, ऐसे ऐसे करके सजाने के लिए दे देता है, तो उसको भी याद रख सकते हैं। और जो इंपॉर्टेंट यहाँ पे बताए हैं उनका जो प्रतीक चिन्ह है ये आप चीज़ें याद रखिएगा। इसके बाद देखिए आपको याद करने के लिए हम अगर हम बात करें तो अपने लिए एक ट्रिक बनाए थे। जैसे देखिए शुरू का ये पाँच है और ये आखिरी का तीन है, तो हम बताए आपको ट्रिक बनाए थे कि रिया सास और नीचे वाला को बताए थे नापम। अगर कहीं भी आप दो चार बार लिख लेते हैं तो आपको भी याद हो जाएगा। जैसे रिया सास है और ये आपका शुरू का पाँच है और ये नापम है जो आपको अंतिम का चार है। अंतिम का चार देखिए नापम में कैसे काम करता है, एन से आपका देखिए नेमीनाथ है, ए से आपका अरिष्टनेमी है, पी से आपका पार्श्वनाथ है और एम से आपका महावीर स्वामी है। तो यहाँ पे नापम आपका आखिरी चार हो गया। और रिया सास की अगर हम बात करें तो देखिए आगे चलते हैं ऊपर, आपको देखिए री से आपका क्या है, तो आपको ऋषभ देव आपको पहले हो गए, उसके बाद री आ, रिया में था तो अ से अजीतनाथ हो गया, रिया सास, तो यहाँ पे देखिए एस ए एस था, तो एस से आपका संभवनाथ, फिर आपका ए से अभिनंदननाथ और एस से आपका हो गया सुमतिनाथ। तो फिर यहाँ पे आप सोचिएगा कि दो आपका एस आ रहा है, एस ए एस, तो यहाँ पे एस से हम कैसे पता चलेगा, तो देखिए एस से जो संभवनाथ था इसमें सौ के बाद भ है, जबकि यहाँ पे एस से सुमति जो नाथ है यहाँ पे देखिए सौ के बाद म है। तो आपको प फ ब जब पढ़ते हैं हम लोग तो भ के बाद ही म आता है, तो यहाँ पे वैसे लेट करके याद रखिएगा जैसे अल्फाबेटिकल हम लोग एक क्रम में देखते हैं, तो बस आप उतना याद रखिएगा। और एक क्वेश्चन और पूछता है यहाँ पे देखिए, जो आपको इसमें चौबीसों तीर्थकर है, चौबीस तीर्थकर में आपको बीस तीर्थकर ऐसे हैं जिनका जो समाधि स्थल यानी जो निर्वाण स्थल है वो आपको समेत शिखर है। समेत शिखर पड़ता है आपके हजारीबाग जिला में, झारखंड में, तो वहाँ पे ये भी याद रख सकते हैं और इनका जो है प्रतीक भी थोड़ा याद कर लीजिएगा। अब हम आगे चलते हैं। अब तो हम देख लिए आपको तीर्थकर जितने थे, अब इसमें जो इंपॉर्टेंट है सबसे इंपॉर्टेंट आपको, चलिए हम बात करते हैं यहाँ पे आपको तेईसवें तीर्थकर पार्श्वनाथ, और आपके आगे हम इसमें कवर करेंगे महावीर स्वामी जो आपको चौबीसवें तीर्थकर थे। तेईसवें तीर्थकर की अगर हम बात करें तो इनका जन्म हुआ है वाराणसी में। सीधा एग्जाम में क्वेश्चन आपके पूछा है बहुत सारे एग्जाम में कि यहाँ पे पार्श्वनाथ का संबंध कहाँ से है, और चार जगह दे देता है, उसमें याद रखिएगा वाराणसी ऑप्शन होगा, क्योंकि इनका जन्म जो हुआ है वाराणसी उत्तर प्रदेश में हुआ था। यहाँ पे देखिए महावार महावीर स्वामी का जन्म जब हुआ था तो उनसे अढ़ाई साल जो अढ़ाई सौ साल पूर्व माना जाता है कि ये आपको पार्श्वनाथ का जन्म हुआ था। इनके जो पिता थे अश्वसेन थे, जो आपको काशी के राजा थे, और माता थी इनका वामा देवी, और इनकी पत्नी थी प्रभावती। तो बस आप इतना इनसे याद रखिएगा। और इसके अलावा देखिए इनका जैन धर्म में क्या योगदान रहा है वो चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे देखिए जैन ग्रंथ में जो पार्श्वनाथ के जो नाम है वो उनको माना जाता है पुरुष पादनीय, यानी महान पुरुष कहा जाता है कि इसमें। तो आपको जैन धर्म में ये चीज़ें लिखा गया है, पुरुष पादनीय जो है आपको जैन धर्म में किसका नाम है, तो आपको पार्श्वनाथ का है, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है। उसके बाद यहाँ पे इनको ज्ञान की प्राप्ति कहाँ पे हुई थी, तो ये इनका आपको ज्ञान की प्राप्ति हुई थी पारसनाथ पहाड़ी में, जो आपको पड़ता है गिरिडीह में। गिरिडीह कहाँ है, तो झारखंड में है। इसी पहाड़ी पर इनको ज्ञान की प्राप्ति हुई थी और इनके द्वारा आपको चार संकल्प प्रतिपादित किए गए थे, जिनको महाव्रत भी कहा जाता है। एक होता है पंच महाव्रत, लेकिन पंच महाव्रत में जो है चार आपको जो इसमें महाव्रत है ये पार्श्वनाथ के द्वारा ही दिया गया है, जिसको हम लोग आगे कवर करेंगे। और पार्श्वनाथ के जो अनुयायी थे इनको बोला जाता था निर्ग्रंथ, यानी आपको बंधन रहित रहित यानी किसी भी बंधन से आपको परे। ये आपको इनके बारे में हो गया। अब देखिए पार्श्वनाथ के द्वारा जो चार संकल्प दिए गए थे वो आपको ऊपर वाला चार जो रेड कलर में दिख रहा है वे है। यहाँ पे देखिए उनके द्वारा आपको कहा गया था कि अहिंसा, सत्य और असत्य। अहिंसा का मतलब हुआ है कि जीवों की हत्या नहीं करना है। सत्य का मतलब यहाँ पे हुआ कि हमेशा सत्य बोलिए, मधुर बोलिए। असत्य का मतलब होता है चोरी नहीं करना। और अपरिग्रह का आपका कारण हुआ कि यहाँ पे संपत्ति को ग्रहण नहीं करना, यानी संपत्ति अपने पास जो है आपको इकट्ठा नहीं करना। ये चीज आपको जो चार संकल्प दिए थे वह दिए थे आपको पार्श्वनाथ ने। लेकिन जो इसमें पांचवा इसमें जोड़ा गया ब्रह्मचर्य, ये आपका ब्रह्मचर्य जोड़ा गया किसके द्वारा, तो महावीर स्वामी के द्वारा। और ये पांचों चीज़ों को पंच महाव्रत के नाम से जाना जाता है। तो ये चीज़ें याद रखिएगा, ये जो चार आपको दिए गए थे पार्श्वनाथ के द्वारा।
पांचवा जो ब्रह्मचर्य है वो जोड़ा गया महावीर स्वामी के द्वारा। और ब्रह्मचर्य का मतलब होता है कि ब्रह्मचर्य का पालन करना, यानी शादी विवाह नहीं करना, ये आपका चीज़ होती है ब्रह्मचर्य का पालन करना। और यही ब्रह्मचर्य के कारण भी बना आपको लास्ट में जाते जाते आपको इसका पतन होने का कारण में जब हम लोग पढ़ेंगे इसका पतन क्यों हो गया था आपको जैन धर्म का, तो ब्रह्मचर्य ही मेन रूप से कारण था, क्योंकि सभी लोग तो ब्रह्मचर्य नहीं रह सकता, यानी आपको कुंवारा नहीं रह सकता, तो ये सब चीज़ें उसमें देखी गई थी पतन में। तो आगे इसके बारे में हम कवर करेंगे। अब यहाँ पे देखिए चौबीसों तीर्थंकरों के बारे में हम लोग यहाँ पे देखे थे। अब यहाँ पे चलिए जो चौबीसवें तीर्थंकर जो बहुत इंपॉर्टेंट है, जो वास्तविक संस्थापक माने जाते हैं, वह आपके हैं महावीर स्वामी के बारे में हम जानते हैं। तो महावीर स्वामी का जन्म हुआ था 540 ईसा पूर्व, और इनका जो जन्म स्थल वह कहाँ पे हुआ था इनका जन्म? इनका जन्म हुआ था बिहार के वैशाली जिला में एक जगह है कुंडल ग्राम, वहीं पर इनका जन्म हुआ था। और इनके जो पिता थे वह थे सिद्धार्थ, जो आपको गायत्री कुल के सरदार थे। इनकी माता थी त्रिशला। त्रिशला जो थी लिच्छवी शासक चेटक की बहन थी। यहाँ पे इनकी पत्नी थी यशोदा। यशोदा जो थी आपको कुंडीय गोत्र के राजा समरवती की कन्या थी। इनके बचपन का जो नाम था वह था वर्धमान। यहाँ पे याद रखिएगा, वर्धमान इनके बचपन का नाम था महावीर स्वामी का। इनकी एक पुत्री थी जिनकी नाम थी अनोजा। अनोजा को ही प्रियदर्शनी के नाम से जाना जाता था। प्रियदर्शनी की शादी हुई थी जमाली से, यानी आपको महावीर स्वामी के जो दामाद थे वह थे जमाली, और इनके प्रथम शिष्य भी माने जाते हैं इनके जो दामाद थे यानी आपको जमाली। उसके बाद इनका बड़े भाई थे, यानी महावीर स्वामी के एक बड़े भाई थे नंदीवर्धन, और नंदीवर्धन के ही आपको आज्ञा लेकर जब इन्होंने घर छोड़ा था आपको, तो तीस वर्ष की आयु में नंदीवर्धन के ही आपको आज्ञा लेकर तीस वर्ष की आयु में इन्होंने गृह त्याग दिया था। और गृह त्यागने के बाद बारह वर्षों के तपस्या के बाद इनको ज्ञान की प्राप्ति हुई थी, यानी बयालीस वर्षों के बाद यहाँ पे बयालीस वर्ष की उम्र में इनको ज्ञान की प्राप्ति हुई थी। तो ज्ञान की प्राप्ति कहाँ हुई थी? वह हुई थी जृंभी ग्राम में। जृंभी ग्राम जो पड़ता है हजारीबाग के निकट पड़ता है और ऋजुपालिका नदी के तट पे। ऋजुपालिका नदी की जो पहचान वर्तमान में की जाती है वह आपको बराकर नदी से की जाती है। और ये जो आपका बराकर नदी है वर्तमान में जो दामोदर नदी है झारखंड, आपको दामोदर नदी की ये सहायक नदी है बराकर नदी, जो उस समय ऋजुपालिका नदी के नाम से जानी जाती है। और वहीं नदी के किनारे एक पेड़ था आपको सौगान का, यानी साल सौगान का। तो साल सौगान के नीचे ही महावीर स्वामी को बयालीस वर्ष की उम्र में जृंभी ग्राम में ज्ञान की प्राप्ति हुई थी। जब यहाँ पे ज्ञान की प्राप्ति हो गई तो उनको कैवल्य के नाम से आपको जाना जाता है। और ज्ञान आपको ज्ञान प्राप्ति के बाद इन्होंने जो प्रथम वर्ष अब बिताया था वो आपको अस्थि ग्राम में बिसाया था, और अस्थि ग्राम में प्रथम था, जबकि अंतिम वो आपको जो वो बिसाए थे अपने वर्षा काल में वह पावापुरी में इन्होंने अपने अंतिम वर्षावास बिसाया था। उसके बाद देखिए इनका प्रतीक, अभी बताए हैं कि सभी का जितने भी तीर्थकर थे उनका एक प्रतीक हुआ करता था। तो महावीर स्वामी के जो प्रतीक थे आपको सिंह थे। इनके प्रथम शिष्य बताए हैं इनके जमाली, इनका जो इनका दामाद था, यानी आपको प्रियदर्शनी के जो पति थे वह थे। उसके बाद यहाँ पे हम बात करें प्रथम शिष्य का, यहाँ पे शिष्य नहीं शिष्य होगा, तो इनकी प्रथम जो शिष्या थी वह आपको चंदना या चंपा थी, जो आपको भिक्षु संघ की प्रमुख थी। प्रथम इनका उपदेश जो दिए थे वो आपको राजगृह में दिए थे, विपुलांचल की पहाड़ी पर, जो बराकर नदी के तट पर पड़ता है। उसके बाद बात करें इनके प्रमुख उपाधि, प्रमुख उपाधि इनके कैवल्य, जिसको केवलिन भी कहा जाता है। और यहाँ पे इनको जब ज्ञान की प्राप्ति हुई थी तो ये कैवल्य की उपाधि मिली थी, यानी संपूर्ण ज्ञान की प्राप्ति होना। उसके अलावा इनको जिन, उसके बाद अहर्त कहा जाता है या निर्गंथ। यहाँ पे आपको अहर्त का मतलब होता है पूजनीय, निर्गंथ का मतलब होता है किसी भी बंधन में नहीं जुटना, यानी बंधन रहित। तो ये सब आपको कहलाए थे किस कौन, तो महावीर स्वामी, तो याद रखिएगा। अब हम बात करेंगे इनके जीवन के अंत यानी इनकी मृत्यु कैसे हुई थी। तो यहाँ पे बताए थे कि आपको अंतिम वर्षावास यानी आपको पावापुरी नालंदा जिले में पड़ता है। यहीं पे बहत्तर वर्ष की आयु में आपको दीपावली के दिन चार सौ अड़सठ ईसा पूर्व में इनकी मृत्यु हो गई थी। और यहाँ पे जब पावापुरी में मृत्यु हुई थी तो उस समय यहाँ पे जो मल्ल गणराज्य के अंतर्गत आता था आपको पावापुरी, जहाँ के जो अध्यक्ष थे सृष्टि पाल थे, तो ये भी याद रखिएगा। और यहाँ पे जब इनका निर्वाण यानी आपको मोक्ष की प्राप्ति है तो यहाँ पे देखिए यानी वही बात हुआ, यानी जहाँ मृत्यु हुई थी यानी पावापुरी में नालंदा बिहार में पड़ता है आपको महावीर स्वामी का निर्वाण। तो ये सब चीज़ें आपको जो इसमें इंपॉर्टेंट है याद रखिएगा महावीर स्वामी के बारे में। अब हम आगे चलते हैं जैन धर्म के बारे में बात करते हैं। तो जैन धर्म में देखिए जैन धर्म का एक प्रतीक हुआ करता था, जो आपको जैसे किसी भी चीज़ का प्रतीक एक हुआ करता है उसको जानने के लिए, तो वैसे ही यहाँ पे देखिए प्रतीक था। इस प्रतीक में अगर हम बात करें देखिए महावीर स्वामी के पच्चीस सौवें यानी अढ़ाई हजारवें आपको जन्म दिवस पर या निर्वाण वर्ष के अवसर पे जिनको मृत्यु हुई थी, तो यहाँ पे निर्वाण वर्ष के अवसर पे 1975 में आपको जैन समुदाय के द्वारा इसको प्रतीक बनाया गया था। यहाँ पे देखिए प्रतीक में अगर हम बात करें इसको जूम करके, यहाँ पे देखिए प्रतीक में आपको सभी का यहाँ पे एक मतलब होता है। जैसे यहाँ पे देखिए ये जो आपका चक्र देख रहे हैं इसमें आपको 24 इसमें तिली निकला हुआ है और ये आपको 24 तीर्थकरों का प्रतीक है, ये भी याद रखिएगा। ये आपका जो स्वास्तिक है इसमें चारों दिशा में इसका भी सबका एक प्रतीक होता है, तो ये सब चीज़ें आप इसमें थोड़ा ध्यान रखिएगा। अब हम बात करेंगे आगे जैन धर्म में अगर हम बात करें, देखिए जैन धर्म में वर्ण व्यवस्था और वैदिक कर्म कांड की बुराइयों को रोकने का प्रयास किया गया था, तभी तो लोग इसमें जुड़े थे। उसके बाद हम बात करें देखिए जैन धर्म में मुख्यतः ब्राह्मणों द्वारा संपोषित संस्कृत भाषा को परित्याग किया गया था, क्योंकि जब हम लोग पढ़ रहे थे आपको वैदिक काल, उस समय क्या था कि आपको उसमें जितने भी ब्राह्मण थे केवल संस्कृत में वैदिक आपको ज्ञान देते थे, जो बहुत जटिल हुआ करता था। लेकिन जब आया आपको आगे जैन धर्म और बौद्ध धर्म, तो इन्होंने आपको प्राकृत भाषा और पाली भाषा को इन्होंने बढ़ाया और लोगों को जो सबसे ज़्यादा भाषा उसमें जुड़ते थे, जो ज़्यादा समझ में आती थी वह प्राकृत भाषा थी और आपको पाली भाषा ही थी, इसलिए इसमें लोगों का जुड़ाव आज में बढ़ते चला गया था। तो यहाँ पे देखिए धर्म उपदेश देने के लिए यानी आपको धर्म में उपदेश देने के लिए आम लोगों की जो भाल आपको जो बोलचाल की भाषा थी वह थी प्राकृत भाषा। तो यहाँ पे इन्होंने ये भाषा अपनाया था, संस्कृत को नहीं अपनाया था। संस्कृत जो था आपको ब्राह्मणों की भाषा जब तक आपको थी तब तक वैदिक काल था।
आगे हम बात करेंगे देखिए प्रमुख जैन साहित्य, जो जैन साहित्य देखने को आगे मिला है, जिसके बारे में ही आगे आपको जैन धर्म के बारे में देखने को मिलता है। तो जैन जो साहित्य था उसको आगम के नाम से जाना जाता है और प्रारंभिक में जो आपको जैन साहित्य मिलते हैं वो आपको अर्धमागधी में ही मिलते हैं। बाद में भले ही आपको ये प्राकृत में देखने को मिली, लेकिन शुरुआती जो आपके प्रारंभिक जैन साहित्य थे वह अर्धमागधी थे। तो ये भी क्वेश्चन एग्जाम में पूछा गया है, याद रखिएगा। हम चलते हैं आगे। आगे हम बात करेंगे देखिए जैन साहित्य कौन कौन थे। पहला यहाँ पे साहित्य है कल्पसूत्र। कल्पसूत्र की अगर हम बात करें तो इसको रचना किए थे भद्रबाहु के द्वारा, जो संस्कृत भाषा में की गई थी। इसमें जैन तीर्थकरों की जीवनी के बारे में लिखा गया है। उसके बाद है अगला भगवती सूत्र। भगवती सूत्र बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसमें भगवान महावीर स्वामी के जो है जीवनी के बारे में उल्लेखना किया गया है और सोलह महाजन पदों का जो उल्लेख है आपको भगवती सूत्र में ही देखने को मिलता है। एक और है आचारांग सूत्र, इसमें जैन भिक्षुओं के आचार नियम के बारे में यहाँ पे इसमें नियमित लिखा गया है। तो ये सब आपको याद रखिएगा, कल्पसूत्र, भगवती सूत्र और आचारांग सूत्र, ये तीनों आपको जैन धर्म से रिलेटेड है। आगे हम बात करेंगे त्रिरत्न। त्रिरत्न जैन धर्म में क्या था? तो आपको सांसारिक बंधनों से छुटकारा पाने के लिए या मोक्ष पाने के लिए त्रिरत्न की रचना की गई थी। त्रिरत्न में आपको तीन रत्न आते हैं, यानी आपको सम्यक ज्ञान, सम्यक दर्शन और आपको सम्यक चरित्र। तो ये आपको तीनों याद रखिएगा। सम्यक ज्ञान का मतलब होता है वास्तविक ज्ञान की प्राप्ति कर लेना, सम्यक दर्शन का मतलब है कि सत्य में विश्वास रखना, और सम्यक चित्र की बात है इंद्रियों और कर्म पर नियंत्रण करना। यानी जैन धर्म के अनुसार अगर आप इन चीज़ों पर नियंत्रण कर लिए तो आपको मोक्ष की प्राप्ति मिल जाएगा। तो ये सब चीज़ें आपको जैन धर्म से संबंधित है। आगे हम बात करेंगे इसमें मान्यता क्या क्या थी जैन धर्म में, यह बहुत इंपॉर्टेंट है। जैन धर्म की मान्यताएं की अगर हम बात करें तो जैन धर्म में अहिंसा पर विशेष बल दिया गया है। विशेष क्या, इसमें मतलब अहिंसा पर ज़्यादा ही बल दिया गया था और यही आपको एक निगेटिव पॉइंट बाद में बना जो आपको जैन धर्म के पतन का कारण भी बना था। यहाँ पे अहिंसा पर विशेष बल किस प्रकार था, यहाँ पे इसमें कृषि और युद्ध में भाग लेने पर प्रतिबंध लगा दिया गया था। जो भी आपको जैन धर्म से जुड़े थे इसमें नहीं कृषि करना है और नहीं आपको युद्ध में भाग लेना है। क्यों भाग नहीं लेना है? क्योंकि यहाँ पे देखिए जब कृषि कार्य कीजिएगा तो कृषि कार्य करने में आपको हिंसा होगा ही। हिंसा कैसे होता है? आपको देखिए कृषि कार्य करते हैं, मान लीजिए खेत ही जोत रहे हैं तो उसमें बहुत सारे कीड़े मकोड़े आते हैं, तो यहाँ पे मान लीजिए वो मर गया तो आपका हिंसा हो ही गया। उसके बाद खेत में देखिए कितना कितना आपको कीड़ा मकोड़ा होता है जिस पे दवा छीटा जाता है तभी वो आपका फसल उगता है। तो कृषि कार्य करने पे इन्होंने मना कर दिया था क्योंकि उसमें हिंसा होता था। उसके बाद यहाँ पे देखिए युद्ध में भाग लेना प्रतिबंध लगा दिया गया था, क्योंकि आपको जब युद्ध में भाग लीजिएगा तो आपको उसमें पूरा जाहिर है कि उसमें तो हिंसा होगा ही, इसलिए यहाँ पे अहिंसा पर विशेष बल देते हुए कृषि और युद्ध में भाग लेने पर प्रतिबंध लगा दिया था और यही कारण बाद में पतन का कारण भी बना था। आगे हम बात करेंगे पुनर्जन्म और कर्मवाद में विश्वास ये लोग रखते थे। इनका जैन धर्म वालों का मानना था कि अगर मान लीजिए आप जो भी कर्म करते हैं उसी के अनुसार जो है आपका अगला जन्म होगा। मान लीजिए अगर इस जन्म में आप अगर बुरा कर्म करते हैं तो आपका जो जन्म होगा वो आपको निचले जाति में होगा, ऐसा ये लोग मानते थे और पुनर्जन्म में भी इनका विश्वास रखते थे।
उसके अलावा हम बात करें जैन धर्म में, तो देखिए जैन धर्म में वर्ण व्यवस्था की निंदा की गई थी। ये लोग आपको वर्ण व्यवस्था को नहीं मानते थे। जैसे हम लोग वैदिक काल में देखे हैं कि वर्ण व्यवस्था आपको जन्म के आधार पर हो गया था, तो यहाँ पे इसमें ऐसी बातें नहीं थी, इसलिए तो आपको इसमें आपको अन्य लोग भी आकर जुड़े थे। आगे हम बात करेंगे जैन धर्म में ईश्वर की मान्यता नहीं थी, यानी आपको जो जैन धर्म के लोग थे वो अनीश्वर यादी थे, यानी आपको ईश्वर को नहीं मानते थे। लेकिन बाद में ऐसा माना जाता है कि ईश्वर को मानने लगे थे, क्योंकि जब आपको इसमें जितने भी तीर्थकर थे जब मृत्यु हो गई थी तो यहाँ पे जितने भी आपको नए नए इसमें जो लोग जुड़े, फिर आपको महावीर स्वामी की पूजा करने के लिए आपको मूर्तियाँ बनाने लगे थे और ये ईश्वर को मानने लगे थे। तो यहाँ पे याद रखिएगा। उसके बाद देखिए आत्मा की मान्यता इसमें दिया गया है। उसके बाद हम बात करें वैदिक या आपको वैदिक काल में जो हम लोग पढ़ रहे थे यज्ञ और विधान मंड या आपको विधान या आपको कर्मकांड, तो यहाँ पे इन्होंने इसका विरोध किया था। और जाति प्रथा और लिंग भेद का भी इसमें निंदा हुआ है, किसमें, तो जैन धर्म में। हम बात करेंगे देखिए जैन धर्म में यहाँ बात कर रहे थे हम लोग, तो जैन धर्म में देवताओं को अस्तित्व को स्वीकार किया गया है जरूर, लेकिन जो देवताओं का जो स्थान रखा गया है वो आपको जैन धर्म के नीचे रखा गया है, इसलिए आपको इस तौर पे स्वीकार किया गया है। इसलिए यहाँ पे माना जाता है कि जैन धर्म के जो लोग थे आपको अनिश्वर यादी थे, यानी ईश्वर को नहीं मानते थे, और बाद में माने भी तो यहाँ पे आपको इनको स्थान जो है आपको देवताओं का स्थान नीचे किया था, इसलिए आपको ये थोड़ा सा चीज़ें याद रखिएगा। अब हम बात करेंगे देखिए जैन धर्म को मानने वाले जो उस समय के शासक थे, यानी जब जो जैन धर्म चल रहा था तो उस समय जो भी भारत में आपको शासक वर्ग थे, जो भी उस समय आपका वंश था, वो लोग भी यहाँ पे देखिए कौन कौन मानते थे। तो सबसे पहले जो प्रमुख नाम है वो आपका है चंद्रगुप्त मौर्य। यह आपका बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि चंद्रगुप्त मौर्य आपको बाद में संलेखना विधि द्वारा आपको जाकर इन्होंने पूरा अपना शरीर को त्याग दिया था, तो ये आपको इसको भी हम लोग आगे देखेंगे। बात करते हैं बिंदुसार का। बिंदुसार का आप नाम सुने होंगे, जो हम आगे जब पढ़ेंगे आपका महाजनपद में आएगा मगध वंश, उसमें हम इसके बारे में बात करेंगे। उसके बाद देखिए नंद वंश के महापद्म नंद थे, उसके बाद देखिए घनानंद थे, बिंदुसार आपको अमोघवर्ष, राष्ट्रकूट, चालुक्य, सोमदेव, सिद्धराज, कुमारपाल और चंदेल शासक, ये जो आपके शासक थे वो आपको जैन धर्म को मानते थे। तो बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि एग्जाम में पूछता है, देता है आपको शासक और देता है मिलाने के लिए कि कौन जैन धर्म को मानते थे, कौन बौद्ध धर्म को मानते थे। तो ये सब चीज़ें आपको याद रखिएगा। जब हम लोग आगे इसके बारे में पढ़ेंगे, आपको महाजनपद या जो भी शासक के बारे में पढ़ेंगे, उसमें यहाँ पे हम लोग इसके बारे में आगे चर्चा करेंगे डिटेल में। और हम बात करें देखिए यहाँ पे प्रमुख जैन तीर्थ स्थल, जितने भी आपको जैन में जैन स्थल जो है प्रमुख स्थल है उसके बारे में हम जानते हैं वह किस प्रकार जुड़ा हुआ है जैन धर्म से और कैसे आपके एग्जाम में क्वेश्चन पूछता है। तो सबसे पहला आपका यहाँ पे है समेत शिखर। समेत शिखर आपको झारखंड में पड़ता है, हजारीबाग जिला में। और यहाँ पे इस पहाड़ी पे अगर हम बात करें तो 20 तीर्थकरों ने मुक्ति ली थी। जब हम तीर्थकर के बारे में बता आपको बता रहे थे तो उसे बताए हैं कि आपको 20 तीर्थकरों ने यहाँ पे आपको निर्वाण प्राप्ति हुआ था। और जो सबसे प्रमुख इसमें नाम था वो उनका नाम था पार्श्वनाथ, जो आपको तेईसवें तीर्थकर थे। तो इन्होंने भी यहाँ पे अपना शरीर यहीं पे त्याग किया था, तो उसको भी याद रखिएगा। उसके बाद हम बात करते हैं पावापुरी। पावापुरी पड़ता है बिहार में और यहाँ पे महावीर स्वामी का निर्माण यहाँ पे हुआ है, बहुत इंपॉर्टेंट है। आपको पावापुरी बिहार में नालंदा जिले में पड़ता है। उसके बाद अगला है यहाँ पे है श्रवण बेलगोला, जो कर्नाटक में पड़ता है और यहाँ पे चंद्रगुप्त मौर्य ने यहाँ पे निर्वाण प्राप्ति की थी, जो बहुत इंपॉर्टेंट है। उसके बाद यहाँ पे देखिए यहाँ पे एक आपको है निर्वाण प्राप्ति। यहाँ पे ये भी क्वेश्चन पूछता है कि आपको चंद्रगुप्त मौर्य जो निर्वाण की प्राप्ति हुई थी वह किस विधि से, तो यहाँ पे संलेखना विधि होती है। संलेखना विधि को ही आपको बोला जाता है आपको समाधि मरण। तो आगे समाधि मरण या संलेखना दोनों एक ही है और उसका क्वेश्चन भी एग्जाम में पूछा गया है, इसलिए यहाँ पे हम आपको बता दिए हैं। आगे हम बात करेंगे, अगला आपका स्थल है राजगिरी और आपके बिहार में पड़ता है। राजगिरी की बात करें तो यहाँ पे स्थित पांच पहाड़ियों में से विपुलांचल की पहाड़ी पर ही प्रथम उपदेश दिया गया था महावीर स्वामी के द्वारा, तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। सीधे पूछिए कि आपको महावीर स्वामी ने प्रथम उपदेश कहाँ दिया था, तो आपको राजगृह में दिया था, जो बिहार में पड़ता है। अगला है गिरनार पहाड़ी। गिरनार पहाड़ी मालूम होगा आपको महाराष्ट्र में पड़ता है और ये सौराष्ट्र से आपको नेमीनाथ का जो निर्वाण की प्राप्ति हुई थी तो यही गिरनार पे हुआ था। आगे हम बात करेंगे अयोध्या का। अयोध्या की हम बात करें तो प्रथम तीर्थकर जो ऋषभ देव थे, ऋषभ देव के साथ आपको पांच तीर्थकरों का जो जन्म हुआ था आपको अयोध्या में माना जाता है, तो ये भी याद रखिएगा। आगे चलेंगे हम लोग। अगला आपका यहाँ पे है विपुलांचल की पहाड़ी, जो आपको पड़ता है बिहार में, और यहाँ पे महावीर स्वामी ने प्रथम उपदेश दिया था, जो आपको इसको याद रखिएगा। आगे हम बात करेंगे माउंट आबू। माउंट आबू पड़ता है राजस्थान में और यहाँ पे दिलवाड़ा का जो जैन मंदिर है यहाँ पे इसको बहुत इंपॉर्टेंट है। और यहाँ पे दिलवाड़ा का जो जैन मंदिर है वहाँ पे किसकी मूर्ति है, तो इसका जो आपको ऋषभ देव जो आपको इसमें जैन तीर्थकर थे इनकी यहाँ पे मूर्ति है, तो बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको याद रखिएगा। अगला आपका है श्रवण बेलगोला कर्नाटक। यहाँ पे आपको गोमतेश्वर की एक मूर्ति है जिसको बाहुबली की मूर्ति के नाम से जाना जाता है। इसका निर्माण कराया था चामुंड राय ने, जो आपको गंग वंश के सेनापति थे। आपको एग्जाम में वंश भी पूछा है और आपके निर्माणकर्ता भी पूछा है, तो दोनों याद रखिएगा। और गोमतेश्वर जो है आपके ऋषभ देव के पुत्र थे, यहाँ पे बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ये सब चीज़ें याद रखिएगा। जबकि ऋषभ देव की जो मूर्ति है आपको दिलवाड़ा का जैन मंदिर है, जबकि ऋषभ देव के जो पुत्र थे आपको बाहुबली, उनका जो आपका मूर्ति बना है वह श्रवण बेलगोला कर्नाटक में बना है। ये सब चीज़ें आपको यहाँ पे याद रखनी है। आगे हम बात करें अगर भगवान बाहुबली के बारे में, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं फोटो, यही आपके भगवान बाहुबली है जिसको गोमतेश्वर की मूर्ति भी कहते हैं और ये आपको कर्नाटक आपको में पड़ता है श्रवण बेलगोला में। यहाँ पे इस मूर्ति के बारे में अगर हम बात करें तो यहाँ पे आपको प्रत्येक बारह वर्ष में विधि विधान से पूजा होता है और दूध से इनका स्नान कराया जाता है, जिसको महामस्तक विनेशक भी कहा जाता है, तो बहुत इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे लेटेस्ट हम यहाँ पे अगर हम बात करें पूजा के बाद तो आपको 2018 में यहाँ पे पूजा किया गया था महामस्तक विनाशक। फिर आपको 12 वर्षों के बाद यानी आपको 2030 में यहाँ पे पूजा करने के देखने को मिलेगा, तो यहाँ पे आपको याद रखिएगा। अब हम बात करेंगे यहाँ पे देखिए जैन धर्म का विभाजन। आगे चलकर यहाँ पे जैन धर्म का विभाजन हो गया था, तो विभाजन क्यों और यहाँ पे कैसे हुआ था, चलिए हम इसके बारे में बात करते हैं। तो यहाँ पे एक जैन ग्रंथ है जिसका नाम है परिशिष्ट पर्वन, जिसको लिखा गया है कृति हेमचंद्र के द्वारा। तो इसी के माध्यम से जानकारी मिलती है कि जैन धर्म में विभाजन हुआ था।
तो यहाँ पे परविष्ट पर्वन के अनुसार इनका कहना है कि मगध में बारह वर्षों तक यहाँ पे एक समय लंबा अकाल आया था। और अकाल आने के कारण क्या हुआ था कि यहाँ पे बहुत सारे जो आपको जैन थे, जैन धर्म के जो मानने वाले लोग थे, वह भद्रबाहु के नेतृत्व में श्रवण बेलगोला यानी कर्नाटक चले गए थे और शेष जो आपको जैन लोग थे वह आपको स्थूलभद्र के नेतृत्व में मगध में ही रह गए थे। तो यहाँ पे ये दोनों आपको मान लीजिए अकाल आया होगा, स्थूलभद्र के नेतृत्व में मगध में ही रह गए कुछ लोग और आपको यहाँ पे भद्रबाहु के नेतृत्व में कुछ लोग श्रवण बेलगोला चल गए। जब यहाँ पे अकाल समाप्ति हो गया तो यहाँ पे जो भद्रबाहु आपको लेके गए थे बहुत सारे लोगों को कर्नाटक में, वे आपस आए। जब वो आपस आए तो यहाँ पे जितने भी समर्थक थे जैन धर्म के, यहाँ पे इन दोनों में जो है स्थानीय लोगों के बीच में यहाँ पे मतभेद शुरू हो गया। और यहाँ पे इसी मतभेद को दूर करने के लिए या आपको फिर बांटने के लिए इसमें एक पाटलिपुत्र में एक जैन संगीति बुलाया गया था, यानी एक जैन सभा बुलाया गया था। और देखिए जैन सभा में क्या हुआ था। तो प्रथम जो आपको जैन सभा बुलाया गया था पाटलिपुत्रा में, यही इसी में आपको इसका विभाजन हुआ था। और यहाँ पे एग्जाम में क्वेश्चन पूछा भी गया है कि आपको पहला जो बुलाया गया था पाटलिपुत्रा, इसमें क्या हुआ था, तो विभाजन हुआ था। अब यहाँ पे देखिए जो पहला जो आपका पाटलिपुत्र में बुलाया गया था आपका जैन सभा, वह आपको बुलाया गया था तीन सौ ईसा पूर्व में। यहाँ पे इसके जो अध्यक्षता कर रहे थे स्थूलभद्र। उसके बाद इसमें विभाजन तो हो गया, फिर आपको एक और बहुत दिनों के बाद फिर इसमें 512 बीसी में एक और आपका यानी वल्लभी यानी गुजरात में एक और जनसभा बुलाई जाती है और जिसके अध्यक्ष बनते हैं देवर्धिगण यानी क्षमा श्रवण। तो आपको जैन संगीति यानी पूरे जैन आपको काल में आपको दो याद रखिएगा, दो आपको जैन सभा बुलाया गया था, एक पाटलिपुत्रा में, दूसरा आपके वल्लभी में। पहला में एक इंपॉर्टेंट चीज़ याद रखना रखिएगा क्योंकि इसमें आपको जैन धर्म दो भागों में बट गया था, एक आपका दिगंबर में और दूसरे आपको आपको श्वेतांबर में। जो दिगंबर जो थे आपको जो लोग थे दिगंबर वह कहलाए जो यहाँ पे नग्न लोग रहने वाले थे, यानी कि जो भी जैन धर्म मानने वाले थे, इसमें आपको जो दिगंबर थे वो नग्न रहते थे और ये भद्रबाहु के नेतृत्व में रहते थे। भद्रबाहु वही व्यक्ति थे जिनको आप, जिनके नेतृत्व में जो आपके जैन धर्म थे वो आपको गए थे दक्षिण में यानी कर्नाटक में गए थे। और श्वेतांबर वह व्यक्ति थे जो आपको स्थूलभद्र के नेतृत्व में मगध में ही रह गए थे। तो यहाँ पे इसके बीच में कुछ अंतर है, हम चलिए उसको देख लेते हैं। तो यहाँ पे इसको ऐसे भी याद रख सकते हैं। देखिए दिगंबर मतलब होता है दिक है अंबर जिसका, यानी आपको आकाश के बारे में बात हो रहा है और आकाश जो है हमेशा आपको नग्न रहता है। आकाश को देखिए कभी कपड़ा पहनते नहीं, तो यहाँ पे इसमें आकाश कपड़ा कभी नहीं पहनता है, यानी नग्न रहने वाला जो है दिगंबर कहलाता है। और जो आपको इसमें नग्न रहने वाला व्यक्ति होता है वह क्या कहलाता है, आपको भद्र, यानी देखिएगा वो अभद्र दिखाई देगा। तो आपको इस तरह से थोड़ा याद रख सकते हैं। उसके बाद जो श्वेतांबर है तो श्वेतांबर में तो श्वेत कपड़ा पहनेगा ही, और यहाँ पर स्थूल भद्र, तो यहाँ पे इसको याद रखिएगा। तो इसके बारे में चलिए हम यहाँ पे कुछ अंतर समझ लेते हैं कि ये श्वेतांबर और दिगंबर जब बटा तो यहाँ पे इसके बीच में अंतर पूछता है आपके एग्जाम में।
तो यहाँ पे अगर हम बात करें सबसे पहले श्वेतांबर का, तो देखिए श्वेतांबर वाले जो लोग थे आपको स्थूलभद्र के नेतृत्व में मगध में रह गए थे और ये लोग आपको श्वेत कपड़ा पहनते थे। जबकि हम दिगंबर की बात करें तो दिगंबर वाले वह थे जो आपको भद्रबाहु के नेतृत्व में दक्षिण में चले गए थे कर्नाटक में, और वहाँ पे गर्मी पड़ेगी और गर्मी पड़ेगी तो ये लोग नग्न रहने लगे थे। तो यहाँ पे दिगंबर के बारे में याद रखिएगा। आगे हम बात करेंगे श्वेतांबर के, देखिए यहाँ पे मोक्ष प्राप्ति के हेतु यहाँ पे वस्त्र त्याग करना यहाँ पे आवश्यक ये लोग नहीं मानते थे। जबकि दिगंबर का कहना था कि आपको मोक्ष प्राप्त करना है तो वस्त्र त्याग दीजिए, ये आपको दिगंबर वालों का कहना था। लेकिन श्वेतांबर का कहना था कि नहीं, हम लोग कपड़ा पहन के ही आपको मोक्ष की प्राप्ति करेंगे। उसके बाद श्वेतांबर में देखिए इस आपको स्त्रियों के निर्वाण के योग ये लोग समझते थे, यानी स्त्रियों भी मोक्ष की प्राप्ति कर सकती है। लेकिन दिगंबर का कहना है कि स्त्रियां जो है निर्वाण के आवश्यक नहीं है, यानी इनको मोक्ष की प्राप्ति करना जरूरी नहीं है, लेकिन आपको श्वेतांबर वाला ऐसे नहीं मानते थे। उसके बाद हम बात करें श्वेतांबर वाले का मानना था कि भोजन की आवश्यकता जो है ज्ञान प्राप्ति के बाद करेंगे, लेकिन दिगंबर का कहना था यहाँ पे कि ज्ञान प्राप्ति के बाद भोजन की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। उसके बाद हम बात करें श्वेतांबर का मानना था कि यह महावीर को अविवाह आपको विवाहित मानते थे। श्वेतांबर लोग मानते थे कि जो भगवान महावीर थे इन्होंने शादी किया था, लेकिन दिगंबर का कहना था कि महावीर स्वामी जो है वह विवाह नहीं किए थे, वह हमेशा अविवाहित जीवन जिए थे, क्योंकि आपको ब्रह्मचर्य का नियम भी आपको महावीर स्वामी ने ही दिया था, इसलिए आपको दिगंबर लोग मानते थे। तो यहाँ पे कुछ कुछ मान्यताएं हैं, सीधे एग्जाम में पूछता है कि आपको महावीर स्वामी को विवाहित कौन मानते थे, तो आपको ये श्वेतांबर लोग मानते थे। उसके बाद हम बात करें श्वेतांबर के अनुसार इनका कहना था कि जो उन्नीसवें तीर्थकर है मल्लीनाथ एक आपको स्त्री थे, लेकिन यहाँ पे दिगंबर का कहना था कि जो मल्लीनाथ आपको जो उन्नीसवें तीर्थकर थे वो पुरुष थे। तो यहाँ पे देखिए मल्लीनाथ को स्त्री मानते थे श्वेतांबर, जबकि आपको मल्लीनाथ को आपको पुरुष मानते थे दिगंबर। तो ये सब चीज़ें याद रखिएगा। उसके बाद यह जैन के आगम ग्रंथ को स्वीकार करते हैं श्वेतांबर लोग, जबकि जैन धर्म के जो आगम ग्रंथ है उसको अस्वीकार करते हैं दिगंबर वाला। तो ये सब चीज़ें याद रखिएगा, इन दोनों के बीच में ये आपको थोड़ा आपको डिफरेंस है। आगे हम बात करेंगे और चीज़ें, तो यो यहाँ पर देखिए जैन धर्म से एक मंदिर जुड़ा हुआ है, खजुराहो का मंदिर, नाम सुने होंगे। खजुराहो का मंदिर बनाया था चंदेल शासकों ने। सीधे आपको पूछता पूछ सकता है एग्जाम में खजुराहो का मंदिर किस धर्म से संबंधित है, तो आपको जैन धर्म से संबंधित है। आगे हम बात करेंगे दिलवाड़ा का जैन मंदिर। दिलवाड़ा का भी जैन मंदिर है, आपको जैन धर्म से संबंधित है और इसको चालुक्य शासक भीमदेव प्रथम ने बनवाया था। उसके बाद एक और बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट पूछता है कि मथुरा कला का संबंध किस धर्म से है, तो मथुरा कला का संबंध आपको जैन धर्म से संबंधित है। एक और क्वेश्चन पूछता है आपको कि जियो और जियो का नारा किसने दिया था, तो जियो और जियो का नारा दिए थे महावीर स्वामी, यानी चौबीसवें तीर्थकर ने, तो बहुत इंपॉर्टेंट है। आगे हम बात करेंगे अगला आपके अगर हम बारे में बात करें जैन धर्म के बारे में, तो जैन धर्म युद्ध और कृषि दोनों वर्जित था, बताए हैं, क्योंकि इनमें अहिंसा हो, आपको हिंसा होता था इससे, और क्योंकि दोनों में जीवों की हत्या होती थी इसलिए आपको ये दोनों वर्जित किया गया था जैन धर्म वालों को। जैन धर्म बौद्ध धर्म की तरह आपको मूर्ति पूजक नहीं थे, यानी आपको जैन धर्म और बौद्ध धर्म में है दोनों आपको मूर्ति का पूजा नहीं करते थे, लेकिन महावीर स्वामी और अन्य तीर्थकर प्रतिमा बनाकर बाद में ये लोग पूजा करने लगे थे, जैसे हम लोग ऊपर बता चुके हैं इसके बारे में। महावीर स्वामी की बात करें तो महावीर स्वामी देखिए यहाँ पे जब कृषि नहीं कर रहे थे तो यहाँ पे भिक्षा प्राप्ति करके ये लोग जीवन आपको व्यतीत करते थे। तो महावीर स्वामी जो है आपको एक गांव में एक दिन से अधिक कहीं नहीं रुकते थे और शहर में बात करें तो शहर में किसी भी शहर में जाते थे तो वहाँ पे पाँच दिन से ज़्यादा नहीं रुकते थे और शहर में एक दिन से ज़्यादा वो कहीं नहीं ठहरते थे। उसके बाद हम देखिए कर्नाटक में स्थापित जो जैन मठ का जो है उसको बसाद कहा जाता है। आगे हम बात करें महावीर स्वामी के निधन के बाद जैन संघ का जो अध्यक्ष बना था वो आपको आर्य सुधर्मन बना था, तो ये भी चीज़ें याद रखिएगा। उसके बाद हम बात करें जैन धर्म के बारे में तो जैन धर्म को अंतिम राजकीय संरक्षक के रूप में जो जाना जाता है वह गुजरात के चालुक्य वंश ही जाने जाते हैं, जो संरक्षण किए थे आपको जैन धर्म का जो अंतिम थे कौन, तो चालुक्य वंश वाले थे। आगे हम बात करें देखिए पतन का कारण, जैन धर्म का पतन क्यों हो गया था, तो यहाँ पे देखिए अहिंसा पर अत्यधिक बल देना, बताए हैं कि आपको अहिंसा पर ज़्यादा विशेष बल दिया जाता था क्योंकि आपको ना कृषि करना है ना युद्ध करना है, जिस चीज़ में आपको हिंसा है वो आपको जैन धर्म में वर्जित था, तो यहाँ पे पतन का कारण बना। उसके बाद जैन धर्म का विभाजन, जैन धर्म का विभाजन हो गया तो लोगों का बंटवारा हो गया और यहाँ पे आपको जैन धर्म में फूट पड़ने के कारण ही जैन धर्म पतन का कारण बना। उसके बाद यहाँ पे देखिए कठोर व्रत और तपस्या का प्रबंध यहाँ पे किया गया था क्योंकि आपको ब्रह्मचर्य शामिल कर दिया गया था, आपको मालूम होगा जो आपको पंच महाव्रत था तो पांचवा व्रत आपको महावीर स्वामी के द्वारा ब्रह्मचर्य कर दिया गया था, इसलिए आपको यह कठोर हो गया था। उसके बाद हम बात करें अच्छे धर्म प्रचारकों का इसमें अभाव था क्योंकि आपको प्रचार नहीं हो पाया इसलिए पतन का कारण बना। और आपको इसके अलावा आपको एक अन्य धर्म नया बना जो आपको बौद्ध धर्म कहलाया, क्योंकि बौद्ध धर्म का जब विस्तार होने लगा तो आपको इससे अच्छी चीज़ें उसमें मिलने लगी, इसलिए आपको बौद्ध धर्म का विस्तार होने के कारण भी आपको जैन धर्म का थोड़ा आपको इसका जो है दब गया। तो ये सब चीज़ें थी आपको पतन का कारण था। तो यहाँ पे जैन धर्म आप लोग पूरा देख लिए होंगे। अब हम बात करेंगे एमसीक्यू के बारे में और अगला जो आपका टॉपिक होगा वो आपका बौद्ध धर्म का होगा। तो चलिए हम लोग एमसीक्यू को कवर करते हैं। पहला इसमें क्वेश्चन है कि जैन तीर्थकर पार्श्वनाथ निम्नलिखित स्थानों में से मुख्यतः किससे संबंधित है। तो आपको बताए थे कि आपको जो पार्श्वनाथ थे वो आपको तेईसवें तीर्थकर थे और इनका जन्म आपको वाराणसी में हुआ था, तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। आगे हम बात करेंगे, अगला आपका क्वेश्चन है कि कुंडलपुर जन्म स्थल स्थान है, किसका स्थान है, तो आपको कुंडलपुर या कुंडलवन में किसका जन्म हुआ था, तो आपको महावीर स्वामी का हुआ था, तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे सी हो जाएगा। आगे हम बात करेंगे, अगला आपका क्वेश्चन यहाँ पे है कि महावीर जैन की मृत्यु निम्नलिखित में से किस नगर में हुई थी, तो महावीर स्वामी का जन्म आपको पावापुरी नालंदा बिहार में हुआ था, तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे सी हो जाएगा। आगे हम बात करेंगे, अगला क्वेश्चन है कि जैन तीर्थकरों के क्रम में अंतिम यहाँ पे कौन था, तो यहाँ पे देखिए क्रम में सबसे निचले यानी आपको टोटल चौबीस हुए, तो चौबीसवां यहाँ पे कौन था, तो आपको महावीर स्वामी थे, तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे सी हो जाएगा। आगे हम बात करेंगे, अगला आपका है निम्नलिखित में से कौन एक जैन तीर्थकर नहीं था, तो यहाँ पे देखिए चार ऑप्शन है और यहाँ पे देखिए कौन नहीं था, तो आपको चंद्र प्रभु थे, नेमीनाथ भी थे और आपके यहाँ पे देखिए संभवनाथ भी थे, लेकिन ये नाथ मुनि नहीं थे, तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे बी हो जाएगा। आगे हम बात करेंगे, अगला आपका क्वेश्चन यहाँ पे पूछा गया था कि अनुव्रत सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया था? तो देखिए यहाँ पे अनुव्रत का जो सिद्धांत है वो आपको जैन धर्म के द्वारा किया गया है। अब यहाँ पे देखिए अनुव्रत क्या है, तो यहाँ पे देखिए इसमें ऑप्शन दिया गया है, इसके अनुसार चलिए हम समझते हैं। तो यहाँ पे जो हम लोग पंच महाव्रत पढ़ रहे थे आपको, जब हम लोग पढ़ रहे थे ऊपर जैन धर्म में जो पंच महाव्रत था उसमें अहिंसा था, सत्य था, ब्रह्मचर्य था, असत्य था और आपको अपरिग्रह था। तो यहाँ पे इन मान लीजिए ये लोग जो चीज़ जो मतलब लोग अगर गृहस्थ जीवन जीते हुए इन चीज़ों को नहीं मान रहे हैं, यानी आंशिक रूप से मान लीजिए मान रहे हैं, तो उसी को यहाँ पे अनुव्रत कहा गया है। तो यहाँ पे महाव्रत में ही देखिए केवल अनुव्रत जोड़ा गया है। देखिए जैसे यहाँ पे अहिंसा था तो अहिंसा में अगर हम बात करें, यहाँ पे देखिए जैसे अहिंसा था तो अहिंसा में यहाँ पे अहिंसा अनुव्रत जोड़ दिया, सत्या में सत्यानुव्रत जोड़ दिया, असत्य में असत्य जोड़ दिया। देखिए अप्रियग्रह में देखिए यहाँ पे देखिए अप्रिय जोड़ दिया और यहाँ पे देखिए ब्रह्मचर्य में ब्रह्मचर्यानुव्रत जोड़ दिया। तो यहाँ पे सीधे अनुव्रत वाला सिद्धांत पूछे तो याद रखिएगा वह जैन धर्म से संबंधित रखता है। आगे हम बात करेंगे स्यादवाद। यहाँ पे देखिए ऊपर देखें हम लोग कौन सा, तो आपको अनुव्रत सिद्धांत और एक होता है स्यादवाद सिद्धांत। स्यादवाद सिद्धांत को ही बोला जाता है अनेकांतवाद सिद्धांत। तो अगर स्यादवाद पूछे या अनेकांतवाद पूछे, ये इसका भी संबंध आपको जैन धर्म से, तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे सी हो जाएगा। चलिए इसके बारे में भी हम थोड़ा यहाँ पे जान लेते हैं। महावीर स्वामी देखिए जैन धर्म के चौबीसवें तीर्थंकर थे। इन्होंने वेदों को अपौरुषीयता करने से स्वीकार यहाँ पे करने के इनकार कर दिया। यहाँ पे देखिए अपौरुषीयता क्या था, जब हम लोग पढ़ रहे थे आपको वेद काल, तो ये वेदों को जो है आपको अपौरुषीयता कहा गया है। ऐसा इसलिए कहा गया है कि आपको वेदों की जो रचना किए थे वो आपको किसी पुरुष ने नहीं किए थे। वो ऐसा माना जाता है कि वेदों की जो रचना है वह देवताओं के द्वारा की गई है, इसलिए वेदों को अपौरुषीय कहते थे। लेकिन यहाँ पे जो जैन धर्म के आपको जो महावीर स्वामी थे वे यहाँ पे इस बात से इनकार करते हैं। ऐसे ये नहीं मानते हैं कि हाँ आपको भगवान ही आकर वेदों की रचना की है। यहाँ पे ये मान्यता थी किसकी, महावीर स्वामी की, क्योंकि आपको भगवान के तो लोग आपको जैन धर्म के लोग मानते ही नहीं थे, तो यहाँ पे अपौरुषीयता से अनुस्वीकार कर दिया है कौन, तो आपको महावीर स्वामी। तथा धार्मिक सामाजिक रूढ़ियों एवं पाखंडों का विरोध किया था, ये बात सही है। और उन्होंने आत्मवादियों और नास्तिकों के एकांतिक महत्व को छोड़कर बीच का मार्ग अपनाया था, जिसे अनेकांत या आपको स्यादवाद कहा जाता है। तो इसका संबंध सीधे याद रखिएगा कि स्यादवाद या आपको अनेकांतवाद जो है जैन धर्म से संबंधित है, और यहाँ पे यह ज्ञान जो है सापेक्षता का सिद्धांत भी कहलाता है। तो ये आपको तीनों चीज़ याद रखिएगा, सीधा पूछ सकता है अनेकांतवाद या स्यादवाद या आपको सापेक्षता का सिद्धांत, ये दोनों ही सापेक्षता का सिद्धांत कहलाता है। तो ये सब चीज़ें याद रख सकते हैं। आगे देखेंगे अगला क्वेश्चन यहाँ पे है कि प्रारंभिक जैन साहित्य निम्नलिखित में से किस भाषा में लिखा गया था। तो अभी बताए हैं कि जब शुरू में इसका शुरुआती हुआ था तो प्रारंभिक जैन जो साहित्य था वह अर्धमगधी में लिखा गया था, बाद में भले जाकर प्राकृत में लिखा गया था, लेकिन जब शुरुआती पूछे तो आपको अर्धमगधी आंसर हो जाएगा। अगला आपका क्वेश्चन यहाँ पे है कि जैन संप्रदाय में प्रथम विभाजन के समय श्वेतांबर संप्रदाय के संस्थापक कौन थे। तो यहाँ पे श्वेतांबर के श्वेतांबर कौन थे, तो वो आपको हो जाएंगे स्थूलभद्र। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे आपके ए हो जाएगा। आगे हम बात करेंगे अगला आपका यहाँ पे क्वेश्चन है कि, कि किस जैन सभा में अंतिम रूप से श्वेतांबर आगम का संपादन हुआ था? तो आपको बताए थे कि आपको श्वेतांबर का आगम को कब हुआ था, यानी जब दो भागों में बट गया था तो उसमें आपको पाटलिपुत्रा में जैन सभा बुलाई गई थी, तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे डी हो जाएगा। अगला आपका क्वेश्चन यहाँ पे है कि प्राचीन जैन धर्म से संबंध में लिखित कथनों में से कौन सा एक कथन सही है? तो सही पे यहाँ पे चुनना है। पहला आपका है कि स्थूलभद्र के नेतृत्व में दक्षिण भारत में जैन धर्म का प्रचार हुआ था, तो ये बात गलत है। यहाँ पे जो जैन धर्म जो दक्षिण में गए थे वो आपको भद्रबाहु के नेतृत्व में गए थे, तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए गलत हो गया। पाटलिपुत्र में हुई परिषद के पश्चात जैन धर्म के लोग जो है भद्रबाहु के नेतृत्व में रहे और वे श्वेतांबर कराए, तो ये भी आपका गलत है। जो श्वेतांबर कराते थे वो आपको स्थूलभद्र के नेतृत्व में रहते थे, तो ये भी पॉइंट आपका गलत हो गया। उसके बाद ऑप्शन नंबर ती है आपका सी है कि प्रथम शतक ईस्वी पूर्व में जैन धर्म को कलिंग के राजा खारवेल का समर्थन मिला है। और उसके बाद आपका अगला यहाँ पे क्वेश्चन है कि बौद्ध के विपरीत जैन धर्म की प्रारंभिक अवस्था में जैन धर्म के लोग चित्रों का पूजन करते थे, तो ये आपको दोनों चित्रों को नहीं मानते थे, तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर डी भी गलत हो गया। ऑप्शन नंबर यहाँ पे सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। आगे चलेंगे, अगला आपका क्वेश्चन, उत्तर प्रदेश में बौद्ध धर्म एवं जैन धर्म के संबंधित प्रति तीर्थस्थली कौन है? यानी आपको इस ऑप्शन में कौन ऐसा आपको स्थल है जो जैन और बौद्ध दोनों से संबंधित रखता है, तो वह आपका है कौशाम्बी। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे बी है और ये दोनों आपका आपको जैन स्थली है, तो बहुत इंपॉर्टेंट है। आगे देखेंगे अगला क्वेश्चन, श्रवण बेलगोला गोमतेश्वर की विशाल प्रतिमा किसने स्थापित की थी? तो यहाँ पे चामुंड राय ने किए थे और ये गंग वंश से संबंधित है, तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे ए हो जाएगा। जबकि अगर हम बात करते इसमें आगे चलते हैं अगला क्वेश्चन, अगला आपका यहाँ पे क्वेश्चन है कि महान धार्मिक घटना महामस्तक विनेशक निम्नलिखित में से किससे संबंधित है और यह किस लिए किसके लिए की जाती है? तो आपको बताया है कि ये भगवान बाहुबली यानी गोमतेश्वर की जो मूर्ति है कर्नाटक में, उसी के लिए यह की जाती है। तो इनका संबंध ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो यहाँ पे देखिए अब पूरा एमसीक्यू हम लोग देख लिए हैं और यहाँ पे आपको जैन धर्म समाप्त होता है और अगले जो टॉपिक आपका है वह आपका है बौद्ध धर्म से। तो बस आप इस वीडियो को एक बार लाइक करके कमेंट करके बता दीजिए कि वीडियो कैसा लगा है और आगे क्लास आने के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपके पास भी नोटिफिकेशन पहुंचे और वीडियो को समय पे देख सके। तो वीडियो देखने के लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद।